आज बाबा हमें कहते हैं कि मैं सतगुरु तुम्हें एक ही श्रीमत देता हूँ, मुख्य श्रीमत, कि अपने को आत्मा समझो, देही अभिमानी बनो, देह का भान छोड़ो, देह अभिमान छोड़ो। अब बाबा हमारे बाप, टीचर, सतगुरु हैं। बाप के रूप में बाबा हमें वर्षा देते हैं, टीचर के रूप में पद देते हैं और सतगुरु के रूप में हमारी गति सदगति करते हैं, हमें मुक्ति जीवन मुक्ति में लेकर जाते हैं। और आज सतगुरु के रूप में बाबा कह रहे हैं कि अगर हमें मुक्ति जीवन मुक्ति का अधिकारी बनना है तो हमें सतगुरु की श्रीमत माननी होगी, है ना। सतगुरु के डायरेक्शन पर चलना पड़ता है ना। तो बाबा का मुख्य डायरेक्शन क्या है कि देह अभिमान छोड़ो, देही अभिमानी बनो। अब आप देखो दुनिया में बाबा हमें बताते हैं कि जो भी संगम युग में बाबा के साथ हमें संबंध का अनुभव होता है, उसी संबंध की यादगार में हम पूरे कल्प, पूरे पाँच हजार वर्ष अनेक संबंधों में आते हैं। आप देखो दुनिया में हम कहते हैं perfect parent, perfect teacher, perfect guru, perfect साजन, परफेक्ट बच्चा। पर कोई होता है परफेक्ट? हाँ, होता है? नहीं होता। तो फिर ये जो परफेक्ट पेरेंट, परफेक्ट गुरु, परफेक्ट टीचर, ये जो सारे आइडियाज़ हैं ये कहाँ से आते हैं? तो संगम युग में बाबा ने जो हम बच्चों को संबंध का अनुभव कराया, आत्मा को बाबा जो संबंध का अनुभव कराते हैं, उस संबंध को आत्मा देहधारियों के साथ संबंध में पूरे कल्प ढूंढती रहती है, है ना। जैसे आप देखो बाबा एक ही साजन है जो हमें हम जो हैं जैसे हैं वैसे स्वीकार करते हैं।
है ना? बाबा कभी कहते हैं, जाओ ये ठीक करके आओ, फिर आना मेरे पास। नहीं, बाबा कहते तुम जो हो जैसे हो मेरे हो, अब तुम्हें ठीक करना भी मेरी जिम्मेवारी है। लेकिन दुनिया में जो साजन होते हैं वो क्या करते हैं, ले जाते हैं और फिर कहते हैं मम्मी के घर से ये सीख के नहीं आए, पिताजी ने ये नहीं सिखाया। तो क्या होता कि वो कहते हैं ये सीख के क्यों नहीं आए, ये करना क्यों नहीं आता। लेकिन बाबा हमें क्यों नहीं पूछते? बाबा हमें जो है जैसे हैं वैसे अपना बनाकर फिर सब कुछ बाबा सिखाते हैं। तो बाबा से हम इस समय संगम युग में सर्व संबंधों का अनुभव करते हैं। और बाबा आज जो मुख्य संबंध की बात कर रहे हैं वो सतगुरु का। अब आप देखो दुनिया में मनुष्य देहधारी गुरु करता है और गुरु करने के पीछे, गुरु को, गुरु का फॉलोअर बनने के पीछे उसकी आस क्या होती है कि ये मुझे मुक्ति में ले जाएंगे, है ना। और फिर वो जो गुरु है वो जो भी कहे, जैसा भी कहे, वो उनके पूरे डायरेक्शन पर चलते हैं। गुरु प्रथा ऐसी है। लेकिन देहधारी गुरु को पूरा समर्पण जाने पर भी, उनके हर डायरेक्शन पर चलने पर भी कोई भी आत्मा मुक्ति में नहीं जाती। बाबा कहते हैं हर आत्मा पुनः इसी सृष्टि रंगमंच पर अपना पाठ बजाने आती है। लेकिन फिर भी मनुष्य देहधारी गुरु के प्रति इतना समर्पण क्यों जाता है, किसकी यादगार में? तो इस सतगुरु के संबंध की यादगार में, है ना। बाबा के साथ इस समय हमारा सतगुरु का संबंध है और बाबा की मत पर चलने से बाबा हमें मुक्ति, जीवन मुक्ति में ले जाते हैं। अब दुनिया में तो मुक्ति समझते हैं क्या कि घर गए और फिर वापस ही नहीं आए, ब्रह्मलोक में मर्ज हो गए, आत्मा जो है वो पार्ट से ही मुक्त हो गई। लेकिन बाबा हमें कहते कि ऐसे कोई पार्ट से मुक्त नहीं होते हैं। आत्मा को मैं घर लेकर जाता हूँ, सब आत्माओं को, और फिर घर से हम पार्ट बजाने फिर आएंगे। लेकिन जब आएंगे तो दुख नहीं होगा, 2500 वर्ष सुख धाम होगा।
अब हर मनुष्य जो मुक्ति की आस रखता है वो किस लिए रखता है? क्योंकि उसको लगता है कि जीवन है तो दुख होगा ही होगा, और अगर दुख से छूटना है तो मुझे मुक्ति में चले जाना है। लेकिन बाबा हमें कहते हैं नहीं, आधा कल्प जीवन होता लेकिन दुख नहीं होता, जिसको बाबा कहते हैं जीवन मुक्ति। तो बाबा कहते हैं मैं तुम्हें घर लेकर जाता हूँ और फिर जीवन मुक्ति में भेज देता हूँ। और बाबा हमें कहते हैं कि दुनिया में जितनी भी मतें दी जाती हैं मुक्ति जीवन मुक्ति के लिए, वो सब झूठी मतें हैं। उन मतों पर चलकर कोई मुक्ति जीवन मुक्ति को नहीं पाते। लेकिन मेरी श्रीमत पर चलने से तुम बच्चे घर भी जाएंगे और फिर सतयुग में जीवन मुक्ति में भी आएंगे। तो बाबा की श्रीमत पर हमें कितनी लगन से, कितने समर्पण से चलना चाहिए, है ना। बाबा सतगुरु है, सच्चा सच्चा सतगुरु जो हमें सच में मुक्ति जीवन मुक्ति में लेकर जाते हैं। लेकिन उस सतगुरु के भी जब हम श्रीमत पर चलें तब हम मुक्ति जीवन मुक्ति के पात्र बनेंगे। और बाबा की मुख्य श्रीमत क्या है? देही अभिमानी बनो। अब देही अभिमानी बनना मतलब क्या होता? तो देही अभिमानी बनना मतलब अपने को आत्मा समझ जीवन में चलो। अब अपने को, हमें आत्मा का ज्ञान तो मिल गया है ना, हमें देही अभिमानी होने का ज्ञान मिला, लेकिन क्या हम देही अभिमानी अवस्था में हैं? आप अपने को आत्मा समझकर चलते हैं या आत्मा समझकर चलना होता क्या है वो भी हमारी समझ में आता है? तो इस पर आज हम थोड़ा सा विचार सागर मंथन करेंगे। तो आप देखो कि बाबा ने जब हम अभी तक हम अपने को क्या समझते थे? देह। तो जब अपने को देह समझते हैं तो देह का रूप कभी भूल सकते हैं? आपका शरीर आईने में कैसा दिखता है वो आपकी बुद्धि में हमेशा रहता है ना, रहता है कि नहीं? काला गोरा, एज है ना, लुक्स, सब कुछ रहता है। तो बाबा कहते हैं जब हम अपने को आत्मा समझते हैं तो हमारी बुद्धि में हमारा कौन सा स्वरूप रहेगा हमेशा? ज्योति बिंदु सितारा। आप जब मैं कहते हैं तो कौन सा चित्र बुद्धि में आना चाहिए?
आता है? ज्योति बिंदु सितारा। अभी मैं कहो, देखो कौन सा चित्र बुद्धि में आता है। <laughs> मैं कहने से बुद्धि में सितारा स्वरूप आता है कि ये स्थूल देह का आकार आता है। तो देही अभिमानी बनना माना सदा मुझे बुद्धि में रहे कि मैं तो एक छोटा सा सितारा हूँ, है ना? अब छोटा सा सितारा थकेगा कभी? हाँ, जब अपनी एज को बुद्धि में रखते हैं शरीर की, जब शरीर के, है ना, शरीर के गठन को बुद्धि में रखते हैं, है ना, तो कहेंगे हम तो थक गए। लेकिन छोटा सा सितारा कभी थकेगा क्या? कोई भी कर्म करते हमें कभी थकान नहीं होगी। मुझे याद है, बहुत इंटरेस्टिंग सी बात है, एक बार एक माता मुझे कहती कि मेट्रो में बहुत भीड़ थी और बैठने की जगह नहीं थी, तो मुझे किसी ने थोड़ी सी जगह दी। तो उन्होंने कहा जगह बहुत थोड़ी है, आप बैठ नहीं पाएंगे। तो मैंने तो सोचा मैं तो सितारा हूँ, मैं तो कहीं भी फिट हो सकती हूँ। <laughs> तो मैं वहाँ बैठ गई और मैं फिट भी हो गई। तो मुझे कहती है दीदी आप समझ पा रहे हो मेरे अनुभव को? तो मैंने कहा हाँ मैं समझ गई। <laughs> क्योंकि आप देखो कि आत्मा को जब बुद्धि में है कि मेरा स्वरूप क्या है, मैं तो एक छोटा सा सितारा हूँ, तो उसको कोई भी बात मुश्किल नहीं लगती। उसको ऐसा नहीं लगता यहाँ से मैं ये नहीं कर सकता, मैं भाग नहीं सकता, मैं थक जाता हूँ, या मेरा स्वरूप ऐसा या वैसा है। उसको हमेशा अपने स्वरूप को देखकर खुशी होगी, है ना। दुनिया में रूप रंग के चक्कर में कितना रहते हैं, लेकिन हमें अब क्या बुद्धि में रखना है कि मेरा स्वरूप तो सिर्फ एक चमकते सितारे का है। और एक मैं बात अपने अनुभव से आपको बताती हूँ कि जो स्वरूप आपकी बुद्धि में होता है ना, वही स्वरूप हर एक को दिखाई देता है, है ना। आप इस बात को एक्सपेरिमेंट करना। मान लीजिए आपके ड्रेस में कुछ लगा हुआ है, है ना, कुछ दाग लगा हुआ है, कुछ डर्ट है, लेकिन आपको पता नहीं है, आपको अभी तक पता नहीं चला है कि मेरी ड्रेस गंदी हो गई है, तो दूसरा भी कोई आपकी ड्रेस को नोटिस नहीं करता। लेकिन जैसे आपको पता चल जाता है ना मेरी ड्रेस में लगा है, और आप सोचते रहते हैं, तो हर एक का ध्यान सबसे पहले उस दाग पे जाता है। ये कभी चेक किया है? हाँ, ऐसा होता है। क्यों? क्योंकि जो आपकी बुद्धि में जो आपकी छवि है वो हर एक की दृष्टि में भी आती है।
तो बाबा हमें इसलिए कहते हैं कि पहले दूसरों की नज़रों में अपनी छवि को नहीं बदलो, पहले अपनी बुद्धि में अपनी छवि को चेंज करो। और देही अभिमानी बनना माना सबसे पहले अपने स्वरूप को बुद्धि में लाना कि मेरा स्वरूप तो एक ज्योति बिंदु चमकते सितारे जैसा है। फिर बुद्धि में अपनी पर्सनालिटी को लाना। आप देखो, जब हम देह अभिमान में होते हैं तो हमारी बुद्धि में जो हमारी लौकिक देह की पर्सनालिटी है, है ना, कोई कहता है कि मुझे बहुत क्रोध आता है, कोई कहता है मुझे स्ट्रेस होता है, कोई कहता है मुझे, ए, मुझे बहुत, अ, मुझे खुश करना बहुत मुश्किल है, कोई कहता है मुझे हर बात में थोड़ा भय लगता है, कोई कहता है मैं बहुत हिम्मत वाला हूँ। तो ये सारी जो आपकी जो एक्वायर्ड संस्कार है वो बुद्धि में आपकी पर्सनालिटी की तरह रहते हैं, रहते हैं कि नहीं रहते, है ना। हर व्यक्ति अपनी नेचर को बुद्धि में रखता है कि ये मेरी नेचर है, और जो आप अपनी नेचर समझते हैं उसी आधार से आप कर्म में आते हैं। तो क्या आप अपनी जो इस देह के साथ जो आपने अपनी नेचर बनाई है, जो संस्कार बनाए हैं, क्या आप उनको बुद्धि में रखते हैं या आत्मा की जो ओरिजिनल नेचर है उसको बुद्धि में रखते हैं? क्या रखते हैं? आपको हमेशा बुद्धि में ये रहता है मेरी नेचर शांत स्वरूप, सुख स्वरूप, प्रेम स्वरूप, पवित्र स्वरूप है, या मैं ऐसा हूँ कि मेरी पर्सनालिटी बहुत अथॉरिटी की है, मैं बहुत, है ना, मैं बहुत, अ, जैसे किसी को भी कंट्रोल कर सकता, किसी को भी मैं, है ना, चला सकता। कोई कोई अपनी बुद्धि में रखते हैं मैं हर एक को मैनिपुलेट कर सकता हूँ। <laughs> कोई रखते हैं कि मैं बहुत हर एक को, है ना, मैं बहुत हिम्मत से हर एक को कंट्रोल कर सकता हूँ। कोई समझते हैं कि मेरा गुस्सा बहुत बुरा है, कोई कहते हैं कि मैं किसी बात पर अड़ जाऊँ तो फिर मैं उसे छोड़ता नहीं। तो बाबा कहते हैं हर एक को अपनी नेचर बुद्धि में ज़रूर रहते हैं। और मुझे अपने आप से पूछना है कि मेरी नेचर क्या है। क्या मेरी नेचर वो है जो बचपन से मैंने सोचा, समझा और एक पर्सनालिटी को बुद्धि में लाया है कि ये मेरी नेचर है, या मेरी नेचर वो है जो बाबा मुझे बताते हैं। बाबा ने मेरी नेचर क्या बताई? ज्ञान, पवित्रता, शांति, प्रेम, सुख, आनंद, शक्ति, ये मेरा गुण है।
जब ये नेचर बुद्धि में रहती है तो उसको कहेंगे देही अभिमानी स्थिति। ऐसी आत्मा कभी ये नहीं कह सकती यहाँ तो शांत रहना बहुत मुश्किल है, है ना, इस बात में खुश रहना तो बहुत मुश्किल है, ये ऐसी परिस्थिति आ जाए तो शक्ति स्वरूप कैसे रहें, या इस आत्मा के साथ हम स्नेह स्वरूप कैसे रहें। तो ये बातें वो आत्मा कभी नहीं कह सकती जो देही अभिमानी है, क्योंकि अपनी नेचर में स्थित होना कभी मुश्किल नहीं होता। लेकिन हम अपने आप से पूछें कि हमें आत्मा का ज्ञान तो मिला, पर उस ज्ञान के आधार से मैंने अभ्यास कितना किया है। आत्म अभिमानी स्थिति में टिकने का अभ्यास नहीं किया तो फिर वो जो एक्वायर्ड नेचर है वही बुद्धि में चलती है, है ना। जैसे मुझे एक मुझे एक बच्चा है बाबा का, वो मुझे कहता कि मुझे ना जब भी इनजस्टिस देखता हूँ तो मुझे बहुत गुस्सा आता है। तो मैंने कहा ये आपको किसने बताया? बाबा तो कहते हैं हम साक्षी दृष्टा हैं। <laughs> आत्मा तो साक्षी दृष्टा होती है ना। बा ये जो आपने कहा कि कोई इनजस्टिस देखने से मुझे गुस्सा आता है, ये वाली पर्सनालिटी तो आपकी एक्वायर्ड पर्सनालिटी है ना, आप उसको क्यों याद रखते हैं? वो संस्कार आप इमर्ज क्यों रखते हैं? बाबा ने हमें कहा है हम सब कुछ देखते शांत स्वरूप सुख स्वरूप होकर वहाँ जो कर्म करना होता है करते। हम कभी किसी चीज़ को देखकर गुस्से में नहीं आते, हमारी वो नेचर ही नहीं है। गुस्सा करना, नाराज़ होना, विकारों की लहर आना, ये मेरी नेचर ही नहीं है। तो बाबा कहते हैं इस बात को बुद्धि में बार बार इमर्ज करना पड़े कि मेरा स्वरूप क्या है, मेरे गुण क्या है। फिर आप देखो जब हम हम अपने आप को देह समझते हैं तो देह के संबंध हमें याद भी नहीं करने पड़ते, है ना। देह के संबंध हमारी बुद्धि में हमेशा रहते हैं। आप देखना हमारी बुद्धि में देह के संबंध इतने रहते हैं कि जैसे आप कहीं पर अकेले चले जाएं तो सामने वाला आपको देखते ही आपके संबंधी को याद करता है कि वो कहाँ गए, है ना। आप देखिए जब स्कूल में पढ़ते हैं तो कोई बेस्ट फ्रेंड होते हैं, तो वो बेस्ट फ्रेंड इतना बुद्धि में रहता है कि जैसे ही वो बेस्ट फ्रेंड छुट्टी पे चला गया तो आप अकेले स्कूल गए तो आपको जो भी देखेगा कहेगा वो कहाँ है। क्यों? क्योंकि आपकी बुद्धि में संबंध इतने रहते कि वो जो संबंधी हैं आपको देखते ही उनकी याद अन्यों को भी आती है। तो इतना हमारे देह में, हमारी बुद्धि में देह के संबंध रहते हैं। लेकिन कब रहते? जब हम अपने को देहधारी समझते हैं। और जब हम अपने को आत्मा निश्चय करते हैं तो आत्मा के कितने संबंध हैं? आत्मा का सिर्फ एक डायरेक्ट संबंध है।
कौन सा? शिव बाबा। बाकी हर आत्मा के साथ भी हमारा जो भाई भाई का संबंध है वो इनडायरेक्ट संबंध है। भाई भाई का संबंध कभी डायरेक्ट नहीं होता। भाई भाई का संबंध पिता के कारण होता है। जब पिता कोई भूल जाए तो भाई भाई एक दूसरे को पहचानेंगे क्या? नहीं पहचानेंगे। तो इसीलिए बाबा कहते हैं कि तुम्हारा एक ही डायरेक्ट संबंध है वो मैं, और जब तुम मुझसे, मेरे साथ अच्छे संबंध में रहते हो तो हर आत्मा के साथ तुम्हारा भाई भाई का संबंध अच्छा रहता। लेकिन जब मुझे ही भूल जाते हो तो हर आत्मा के साथ तुम झूठे संबंध में आ जाते हो। ये जो मात पिता बच्चे युगल काका चाचा मामा, क्या ये संबंध रियल है? ये कोई संबंध रियल नहीं है। ये तो सब विकारों के आधार से संबंध बने हैं, है ना। इन संबंधों का, इन संबंधों में कोई रियलिटी नहीं है। ये संबंध तो विकारी संबंध है, इनका बीज विकार है। आज अगर विकारों की पूर्ति नहीं होती तो क्या कहते हैं, आज से हमारा तुम्हारा रिश्ता खत्म, है ना। जिससे लोभ का रिश्ता है, जिससे काम का रिश्ता है, जिससे मोह का रिश्ता है, है ना, जिससे देह अभिमान का रिश्ता है, तो जब वो रिश्ता पूरा नहीं होता तो कहते हैं आज से तुम्हारे साथ रिश्ता ही ख़त्म। <laughs> लेकिन बाबा कहते हैं कि आत्मा का जो बाबा से संबंध है वो अविनाशी संबंध है, उसमें कोई विकार नहीं है, वो तो अविनाशी संबंध है, हमारा सहज संबंध है, हमारा नेचुरल संबंध है। और बाबा कहते हैं जैसे देह समझने से देहधारी संबंध सदा बुद्धि में रहते हैं, ऐसे जब हम अपने को आत्मा समझते हैं तो आत्मा को सदा बुद्धि में क्या रहेगा कि मेरा एक शिव बाबा दूसरा ना कोई। आप कहीं भी हो, आप संबंधी को नहीं भूल सकते। तो जो कहते हैं ना कि बाबा को याद करना मुश्किल होता है, वो क्यों होता है? क्योंकि देह अभिमान में है। जब देही अभिमानी है, आत्मा समझते हैं, तो बाबा के सिवा कोई याद आ ही नहीं सकता, क्योंकि मैं आत्मा हूँ और मेरा बाबा है, दूसरा तो कोई है ही नहीं। तो बाबा कहते इसको कहते हैं देही अभिमानी स्थिति। फिर आप देखो, जब हम अपने को देह समझते हैं तो देह की एज हमारी हमेशा बुद्धि में रहती है। कोई भी मनुष्य जो अपने को देह समझता है वो अपनी एज को बुद्धि से नहीं हटा पाता। फिजिकल एज उसको हमेशा बुद्धि में रहती है। मुझे अभी याद है, एक भाई आए थे तो उनके शरीर की आयु 88 वर्ष की थी। तो मैंने उनको पूछा कि आप क्या चाहते हैं अभी, आपके दिल में क्या आस है? तो मुझे कहते हैं मेरी और कोई आस नहीं है, मुझे बस अब शांति से मरना है। <laughs> तो मुझे कहते हैं, मुझे बस एक ही आस है, मुझे शांति से मरना है और वो रास्ता आप मुझे बता दीजिए, है ना। तो क्यों? क्योंकि जब शरीर की आयु अंत में आती है तो आत्मा को बस क्या याद रहता है कि मुझे ये शरीर छोड़कर अब जाना है, और उसका सारा पुरुषार्थ यही होता है कि मैं इस शरीर को कैसे सहज छोड़ूं, है ना। मनुष्य अपनी अंतिम अवस्था में चले जाते हैं, शरीर की आयु जब अंत में आती है तो घर बार छोड़कर तीर्थ स्थलों पर चले जाते हैं, वहीं रहते हैं और वहीं पर शरीर छोड़ने का पुरुषार्थ करते हैं, क्योंकि उनको ऐसा बताया गया है कि जब वहाँ शरीर छोड़ेंगे तो मुक्ति को पाएंगे। लेकिन बाबा कहते हैं ऐसा है नहीं। तो बाबा हमें कहते हैं कि हर आत्मा को पुनर्जन्म तो लेना ही पड़ता है। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ शरीर छोड़ा या वहाँ शरीर छोड़ा तो उस आधार से आपको कोई मुक्ति मिल जाएगी। लेकिन बाबा हमें कहते हैं, अब सतगुरु बाबा हमें बताते हैं कि आत्मा के रूप से हम सबकी कौन सी अवस्था है? वानप्रस्थ अवस्था। हर आत्मा ओल्ड एज में है, आत्मा का अंतिम चरण चल रहा है। इसीलिए अब हमें किसी भी दुनियावी इच्छा में नहीं भटकना है। अब हमें घर जाने और मुक्ति, जीवन मुक्ति का राही बनने की एक ही आस होनी चाहिए। और वो आस पूरी कैसे होगी? जब बाबा कहते तुम मेरी याद में शरीर छोड़ेंगे, है ना। जब तुम इतना मुझे याद करेंगे कि अंत के समय तुम एक मेरी याद में शरीर छोड़ोगे तो मुक्ति, जीवन मुक्ति में जाओगे। तो अब मुझे चाहे शरीर की आयु छोटी हो बड़ी हो, लेकिन मुझे क्या याद रखना है कि मैं आत्मा वानप्रस्थ में हूँ। मुझ आत्मा को अब घर जाना है, और मुझ आत्मा को क्योंकि घर जाना है तो मुझे सिर्फ एक बाबा को याद करना है, क्योंकि एक बाबा को ही याद करने से मेरी अंतमते सोगति होगी। बाबा हमें कहते हैं तुम्हें याद की फांसी पर लटके रहना है। फांसी पर लटकते हैं तो क्या होता है, ऐसे हो जाता है ना सर। तो बाबा कहते हैं ऐसे तुम्हारी बुद्धि सिर्फ ऊपर रहे, ऐसे याद की फांसी पर तुम्हें अब लटक जाना है, ताकि जब शरीर छूटे तो सीधा बाबा के साथ घर जाए। तो बाबा हमें कहते हैं देही अभिमानी बनना है। अब जो देही अभिमानी होगा, अभी देखो हमारी बुद्धि में अभी भी क्या रहता है, देह के संबंध, देह की इच्छाएं, ये चाहिए वो चाहिए, ये सब क्यों रहता है? या देह की नेचर जो है वो बुद्धि में रहती है, एक्वायर्ड नेचर, या देह का स्वरूप बुद्धि में रहता है। क्यों रहता है? क्योंकि अभी भी देही अभिमानी अवस्था नहीं है। और बाबा हमें उसके लिए एक बहुत अच्छी बात आज कहते हैं, कि जब हम मुरली सुनते हैं, क्लास में बैठते हैं, तो उससे पहले हमें पंद्रह मिनट आत्मिक स्थिति में रहकर बाबा की याद में स्थित होने का अभ्यास करना है, है ना। अब आप देखो श्रीमत प्रमाण क्लास कितने बजे शुरू होती है? साढ़े पाँच बजे, साढ़े सात बजे, और फिर पंद्रह मिनट योग होता है। पहले गीत से योग होता है, फिर कमेंट्री से योग होता है। क्यों होता है? क्योंकि अगर आत्म अभिमानी स्थिति में स्थित नहीं है तो बाबा का ज्ञान भी बुद्धि में नहीं जाएगा। क्यों? क्योंकि बाबा किससे बात कर रहे हैं? आत्मा से। और आप अपने को देह समझकर बैठे हैं तो आपको ज्ञान सुनाई देगा? समझ में आएगा? हाँ, समझ में आएगा ज्ञान? हाँ, कहेंगे क्या है ये बाबा हमेशा मरने की बातें करते रहते हैं, है ना। <laughs> ये थोड़ी समझ में आएगा कि बाबा तो मुझे मुक्ति, जीवन मुक्ति में ले जाने की विधि समझा रहे हैं, लेकिन क्यों मरने का भान आएगा? क्यों ऐसा नहीं लगेगा कि अंत मते सोगति होनी है? क्योंकि मरने का भान देह अभिमान में आता है। तो देह अभिमान में जब मुरली सुनेंगे तो बुद्धि में कुछ भी बैठेगा नहीं। देह अभिमान में क्लास करेंगे कुछ भी बैठेगा नहीं। इसीलिए बाबा हमें कहते हैं मैं आत्मा से बात करता हूँ तो तुम्हें पंद्रह मिनट पहले अपनी आत्मिक स्थिति में स्थित होना है। अपने स्वरूप, अपने स्वधर्म, अपने स्वपिता, अपने गुण, अपनी वानप्रस्थ अवस्था की याद में, अपने सर्व संबंधी बाबा की याद में बैठना है, तब जाकर तुम्हें मुरली समझ में आएगी। और फिर अमृत वेला, नुमा शाम, ट्रैफिक कंट्रोल, ये भी सारी विधियां बाबा ने बनाई हैं ताकि हम अभ्यास करें इस आत्मिक स्थिति का। लेकिन अभ्यास करते हैं या सिर्फ ज्ञान सुनते हैं और फिर ऐसे हाथ झाड़ के उठ जाते हैं, हाँ, कि आज का, आज की क्लास ख़त्म, आज का काम ख़त्म। <laughs> तो बाबा हमें कहते हैं कि अभ्यास करना पड़े, बिना अभ्यास के देही अभिमानी स्थिति पक्की नहीं होगी। और अगर हम देखो इतनी प्रावधान भी मिलता है, क्लास में भी पंद्रह मिनट योग कराया जाता है, उसके बाद भी अगर हम लेट ज्वाइन करें, अगर हम अटेंशन ना दें, या आप देखो बैठे हैं लेकिन योग नहीं लगा रहे उस समय, प्रैक्टिस नहीं कर रहे, तो क्या होता है कि सब कुछ दिया जा रहा है पर फिर भी आत्मा उसका लाभ नहीं ले रही। तो ये पहली बात। फिर बाबा हमें कहते हैं जब हम पक्के आत्म अभिमानी बनते हैं, जब हम बहुत अच्छा बार बार अभ्यास कर आत्मा समझ बाबा को याद करते हैं, तो हमारी अवस्था कैसी हो जाएगी? हमें इस पुरानी दुनिया में कोई भी इच्छा या चाहना नहीं रहेगी।
है ना। इस पुरानी दुनिया की इच्छाएं चाहनाएं, चाहे आप किसी भी आयु में हैं शरीर से, लेकिन पुरानी दुनिया की इच्छा चाहना से मुक्त हो जाएंगे, क्योंकि मालूम है कि इस समय कुछ पा भी लिया तो भी वो क्या है, वो तो विनाशी है। विनाश होने वाली दुनिया में विनाशी चीज़ को पाया तो अल्पकाल की मिली, उसके बाद वो विनाश हो जानी है। इसीलिए इच्छाओं चाहनाओं से हम परे हो जाते। हम काम करते हैं, कोई ऐसा नहीं कि बाबा कहते हैं कोई जॉब कर रहे हैं तो छोड़ दो, अब तुम्हें कोई इच्छा चाहना नहीं है, है ना, या कोई और काम करते हैं, घर संभालते हैं तो छोड़ दो, लेकिन वो सब हमारा टाइम पास है, उसमें हमारा कोई लगाव या डिज़ायर नहीं है कि ऐसा होना चाहिए, ये मिलना चाहिए। तो अगर वो लगाव से करते हैं या चाहना से करते हैं तो इसका मतलब हमें अभी समझ में नहीं आया, भौतिक एम्बिशंस है अगर, तो अभी हमें समझ में नहीं आया है कि विनाशी दुनिया की सब प्राप्तियां विनाशी होती हैं और अभी हमें अविनाशी कमाई पर अटेंशन देना है। बाकी हम सब कुछ करते हैं लेकिन वो एक तरह का टाइम पास है। 24 घंटे कोई बैठ के योग लगा सकता है क्या? हम्म, नहीं लगा सकते। इसीलिए कर्मयोगी तो बनना ही है ना। तो कर्म क्या करेंगे? तो जो कर्म मिला हुआ है ड्रामा प्रमाण वो करते हैं और उसके साथ याद करते हैं और अपनी स्थिति बनाते हैं। तो बाबा कहते हैं इस आधार से हमें चलना है। दुनिया की इच्छाएं चाहनाएं, ये करें, ये मिले, ये चाहिए चाहिए चलता है, तो इसका मतलब अभी तक वानप्रस्थ अवस्था का अनुभव नहीं हुआ है, है ना। देखो 88 इयर्स की आयु में शरीर में भी रहते मनुष्य क्या कहता है, अब मुझे कोई इच्छा चाहना नहीं है। तो हम आत्मा तो सारी पुरानी दुनिया को ही छोड़कर जाने वाले हैं, तो इस पुरानी दुनिया में इच्छा चाहना रखते हैं तो इसका मतलब क्या है, समझ में नहीं आया है कि हम वानप्रस्थी हैं, ठीक है ना। फिर दूसरी निशानी बाबा कहते हैं कोई भी ऊंची चीज़ हमें नहीं पहननी है, है ना। हम बच्चे कोई भी ऊंची चीज़ नहीं पहनते। आजकल क्या है, फ़ोन्स, बैग्स, डायमंड्स, है ना, <laughs> कितनी सारी चीज़ों का मनुष्य को शौक़ होता है, है ना। अच्छे से अच्छे कपड़े पहने, अच्छे ज्वेलरी पहने, अच्छे, है ना, फ़ोन्स, पर्स। मुझे एक भाई आए थे तो उन्होंने हाथों में कफलिंक पहने हुए थे, तो मुझे कहते कि ये कफलिंक 50 लैक्स के हैं, है ना। तो मैंने कहा आप तो सारे दिन अपने हाथों को ही देखते रहते होगे। <laughs> तो कहते हैं हाँ मुझे कभी कभी ऐसे भी संकल्प आता है कि कोई हाथ काट के ना ले जाए। <laughs> क्योंकि डर लगता है ना पचास लाख की चीज़। तो आप सोचो कि मनुष्य कोई भी ऐसी चीज़ पहनता है तो बुद्धि कहाँ रहती है? उसी चीज़ के साथ रहती है। कोई अच्छा ड्रेस भी पहन लेते हैं तो उसी में बुद्धि चली जाती है। इसीलिए बाबा हमें कहते हैं अभी तो मुझे वापस जाना है और मुझे बाबा की याद की फांसी में रहना है, और हम कहाँ किसी चीज़ की फांसी में बैठ गए हैं ना। तो बाबा कहते हैं इन सब से निकलना है तो ये धारणा करनी है कि कोई भी ऊंची चीज़ में को मैं को मैं धारण ना करूँ, पहनूँ नहीं। और आप देखो कई बार ऐसा होता है कि कोई ऊंची चीज़ नहीं है, लेकिन आजकल क्या है डिज़ाइनर और फैशन और ऐसा, तो उन सब चीज़ों में भी जाते हैं तो पता चलता है कि देह अभिमान बहुत है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि कोई ऐसी चीज़ पहनेंगे तो बुद्धि नहीं जाएगी। तो बाबा ने इसीलिए हमें कहा है कि हमें मीडियम पहनना है, है ना, ना बहुत नीचा ना बहुत ऊंचा। ऐसा भी नहीं कि फटे कपड़े पहन लें, है ना, बिना आयरन किए बिना कुछ किए। तो बाबा कहते हैं साफ स्वच्छ हो और सिंपल हो। ऐसा भी नहीं कि बहुत नीचा हो और कोई ऐसी भी चीज़ ना हो जो बुद्धि को खींचे। और बाबा कहते हैं जो देही अभिमानी होते हैं उनके चलन से मालूम पड़ जाता है, है ना। और चलन में क्या दिखाई देगा? तो चलन में ये जो अनासक्त वृत्ति, पुरानी दुनिया में लगाव झुकाव नहीं, ये वृत्ति नज़र आएगी। पुरानी देह को आप देखो, कईयों को आप देखेंगे कोई भी आईना मिलेगा ना, शक्ल देखते जाएंगे, कुछ नहीं तो कार खड़ी है उसके शीशे में अपनी शक्ल देख लेंगे। तो ये सब क्या है? ये सब इस शरीर की शक्ल देखने की इतनी उत्कंठा होती है, तो ये देह अभिमान है। बहुत छोटी छोटी चीज़ों से देह अभिमान समझ में आ जाता है। किसी के जूते चप्पल देखते रहते हैं, ये आपने कहाँ से ली, किसी की ड्रेस देखते रहेंगे, ये कहाँ से ली। तो ये सारी चीज़ें। एक बार मैंने देखा मधुबन में लिफ्ट में दो माताएं जा रही थी, है ना, और एक दूसरी को कहती है ये डायमंड बड़े अच्छे लग रहे हैं, ये कहाँ से लिए, है ना। तो मैंने <laughs> मैंने उनको कहा ये चीज़ें तो आप बाहर ही कर लेते, मधुबन तक क्यों आए ये करने के लिए, मधुबन जिस चीज़ के लिए आए वो करो ना। तो अभी आप देखो कि कितनी छोटी छोटी चीज़ों में हमारी बुद्धि जाती है। तो अगर देह में, देह की संबंधों में, है ना, सारे दिन अपने देहधारी संबंधों का चिंतन चलता रहे, उसने ऐसा क्यों किया, वो मुझे मिस करते या नहीं, उनका फ़ोन नहीं आया, वो बात नहीं कर रहे, या उन्होंने आज मुझे इतनी अच्छी बात कही, तो ये सारी बातें देह अभिमान का प्रतीक है। और फिर बाबा हमें कहते हैं कि जो बच्चे देही अभिमानी होते संपूर्ण रूपेण, उनके अंदर सेवा की लगन दिखाई देती।
क्योंकि सर्विस से समझ में आता है कि आत्मा को कितना देही अभिमानी स्थिति धारण हुई। सर्विस से कैसे समझ में आता है? क्योंकि अभी पता चल गया है कि ये समय हमें याद की कमाई और ईश्वरीय सेवा करके पुण्य का खाता जमा करने का समय है। और अगर हमें अपने समय की, अपनी अवस्था की पहचान हो गई है कि अब घर जाना है और पुण्य की कमाई कर कर जाना है, तो ऐसी आत्मा का अटेंशन किस पर रहेगा कि मैं याद कर कर कमाई करूं और सेवा कर कर पुण्य का खाता जमा करूं। लेकिन अगर आत्मा सेवा ही नहीं कर रही तो इसका मतलब अभी उसको ये समझ में नहीं आया है कि वापस जाते समय सिर्फ याद की और सेवा की कमाई साथ जाएगी और वो इस पुरानी दुनिया की कमाई के पीछे पड़ी हुई है। तो बाबा कहते हैं देही अभिमानी बनना है और देही अभिमानीपन की निशानियाँ हमारे अंदर दिखाई देनी चाहिए। अच्छा, ओम शांति।